थिस्सलुनीके और बिरीया में पौलुस और सीलास की सेवकाई। पिछले अध्याय के अंत में पौलुस और सीलास फिलिप्पी के नए मसीहियों को विश्वास में स्थिर करने के बाद वहाँ से चले गए थे। अब इस अध्याय में लूका तीन नगरों में पौलुस की सेवकाई का वर्णन करता है और यह भी बताता है कि कैसे उन नगरों के कुछ लोगों ने परमेश्वर के वचन के प्रति अपनी प्रतिक्रिया व्यक्त की। लूका ने हमें इन तीन नगरों में पौलुस की सेवकाई के विषय में विस्तार से विवरण तो नहीं दिया है, लेकिन जब हम इन तीनों नगरों में पौलुस को मिली अलग-अलग प्रतिक्रियाओं का अध्ययन करते हैं तो हम निश्चित रूप से उनमें अपनी आज की दुनिया का चित्र देख सकते हैं और बेहतर ढंग से समझ सकते हैं कि आज अगर हम यीशु की गवाही देंगे तो लोगों से कैसी कैसी प्रतिक्रियाएँ मिलेंगी। मतलब ज़्यादा कुछ नहीं बदला है। प्रेरितों का सत्रह एक। फिर वे अम्फिपुलिस और अपुलोनिया होकर थिस्सलुनीके में आए, जहाँ यहूदियों का एक आराधनालय था। पौलुस और सीलास अम्फिपुलिस या अपुलोनिया में सेवा करने के लिए नहीं रुके। शायद उन शहरों में कोई आराधनालय नहीं थे। लेकिन पौलुस ने निश्चित रूप से फिलिप्पी में बने नए विश्वासियों से अपने पड़ोसी क्षेत्रों तक संदेश ले जाने की अपेक्षा की थी। तो इसलिए पौलुस ने अम्फिपुलिस या अपुलोनिया क्षेत्र जो फिलिप्पी के नज़दीक थे उन नए विश्वासियों के लिए छोड़ दिए और खुद सीलास के साथ फिलिप्पी से करीब 100 मील दूर स्थित थिस्सलुनीके तक पहुँच गए, जहाँ एक आराधनालय था। मतलब वहाँ 10 या 10 से अधिक यहूदी थे, क्योंकि आराधनालय की स्थापना के लिए कम से कम 10 यहूदी चाहिए होते थे। जहाँ तक आराधनालयों में पौलुस का स्वागत किया जाता था, वहाँ तक तो वो वहाँ भरपूर प्रचार करता था। अक्सर वे लोग भी जो गैर यहूदी थे इन सभाओं में आते और पौलुस के उपदेश सुनते थे। पौलुस जानता था कि थिस्सलुनीके प्रभु के कार्य के लिए एक रणनीतिक शहर था। ये न केवल मकेदुनिया की राजधानी थी, बल्कि ये व्यवसाय का एक केंद्र भी था। ये शहर मकेदुनिया का सबसे धनी और प्रभावशाली शहरों में से एक था। ये कई महत्वपूर्ण व्यापार मार्गों के बीच स्थित था और यहाँ एक उत्कृष्ट बंदरगाह भी था। पौलुस की यात्राओं में यह पहला शहर था जहाँ उसकी शिक्षाओं ने समाज के प्रमुख नागरिकों के एक बड़े समूह को आकर्षित किया। थिस्सलुनीके मुख्य रूप से यूनानी शहर था, हालाँकि इस पर नियंत्रण रोम का ही था। फिर भी थिस्सलुनीके एक मुक्त शहर था, अ फ्री सिटी, जिसका अर्थ था कि इसमें एक निर्वाचित नागरिकों की सभा थी और यह अपने स्वयं के सिक्के ढाल सकता था और इसकी दीवारों के भीतर कोई रोमी सेना नहीं थी।
जिस कलीसिया को पौलुस ने यहाँ स्थापित किया था, वो बहुत तेज़ी से आगे बढ़ी। लेकिन पचास इक्यावन एडी में जब पौलुस यहाँ पहली बार गया था, तब उसे यहूदियों की एक बड़ी भीड़ द्वारा शहर से बाहर निकाल दिया गया था, जैसा हम आगे की आयतों में पढ़ेंगे। लेकिन तब तक बहुत से लोग विश्वास में आ गए थे, जिनसे कलीसिया की स्थापना हो गई थी। बाद में पौलुस ने एक समय में तीमुथियुस को थिस्सलुनीके वापस यह देखने के लिए भेजा कि वहाँ के मसीही कैसा काम कर रहे हैं। इसके तुरंत बाद पौलुस ने थिस्सलुनीकियों के विश्वासियों को दो पत्र लिखे। मतलब जब उसे वहाँ से निकाल दिया गया था, उसके कुछ समय बाद उसने दो पत्र लिखे, पहला और दूसरा थिस्सलुनीकियों, जिसमें उसने उन्हें विश्वास योग्य बने रहने और झूठे उपदेशकों को सुनने से दूर रहने के लिए प्रोत्साहित किया, जो उनके मौलिक विश्वास का खंडन करने की कोशिश कर रहे थे। अगर आप ये संदेश पूरा देखना चाहते हैं तो आप इसे हमारे website Hindi Bible study dot com पर देख सकते हैं। ये वीडियो हमारे जून के वीडियोस में अपलोड किया हुआ है, तो जिनके पैकेज में भी जून का महीना शामिल है उनको यह वीडियो उनके माय अकाउंट में जून के वीडियोस में मिल जाएगा। अगर आप हमारे वीडियो फोन पर देख रहे हैं तो अच्छी स्पीड के लिए कृपया गूगल क्रोम या मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर इस्तेमाल करें। तो इनको डाउनलोड करने के लिए आप प्ले स्टोर में जाएँ और ऊपर गूगल क्रोम टाइप करें, फिर आप गूगल क्रोम ब्राउजर पर क्लिक करें और उसे इंस्टॉल करें। ये एकदम फ्री है। इसी तरह आप मोजिला फायरफॉक्स टाइप करें, फिर आप मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर पर क्लिक करें और उसे इंस्टॉल करें। ये भी एकदम फ्री है। इसके बाद आप गूगल क्रोम ब्राउजर को क्लिक करके उसे खोलें और उसमें Hindi Bible study dot com type करें, मतलब पूरा Hindi Bible study dot com एक साथ बिना किसी गैप के। तब हमारा वेबसाइट गूगल क्रोम में खुल जाएगा और आपके वीडियोस अच्छे से चलेंगे। इसी तरह आप मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर भी क्लिक कर सकते हैं और उसमें भी बिना गैप के Hindi Bible study dot com type कर सकते हैं। उसमें भी हमारे वीडियोस बिल्कुल आराम से चलेंगे। इसके अलावा अगर आप चाहें तो बेहतर स्पीड के लिए आप वीडियो के नीचे बने प्ले बार पर सेटिंग्स का चिन्ह दबाकर 240p, 240p सेलेक्ट कर सकते हैं, जिससे आपका बहुत ही कम डेटा खर्च होगा। 240 सेलेक्ट करने के बाद आप वीडियो के बाहर कहीं भी क्लिक कर दीजिए, फिर वीडियो को पीछे ले जाकर शुरू से देखिए।